नमस्कार सभी को, मैं anil beniwal ours education के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज की क्लास में हम करेंगे पेपर सेट टू और इसका पेपर सेट वन हम पहले कर चुके हैं। और जैसे कि आपको पता है, अगर आपने क्लास देखी होगी कि इसके अंदर हम सीटी एग्जाम के लिए स्पेशल आपके काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसके अंदर कवर कर रहे हैं। और इस क्लास के अंदर आपके टोटल थर्टी क्वेश्चन जो वो रहेंगे, जिसमें से पंद्रह क्वेश्चन आपके जीएस के, जिसके अंदर आपके मिक्स जीएस के क्वेश्चन होंगे, आपकी हिस्ट्री, आपकी ज्योग्राफी, पॉलिटी और प्लस में आपके स्टैटिक जीके के क्वेश्चन, और उसके साथ ही आपके पंद्रह क्वेश्चन जो रहेंगे वो साइंस के क्वेश्चन रहेंगे। तो काफी इंपॉर्टेंट है, पिछली क्लास अगर आपने नहीं देखी जाकर देखिए। शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन देखिए। उससे पहले देखिए, अगर आप सीटी की तैयारी कर रहे हो तो पेपर आप सभी को पता है पांच और छह नवंबर को आपका लगभग संभावित बताया गया एग्जाम, तो आप उसी अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकते हैं। टाइम काफी कम बचा है, तैयारी करते हुए काफी टाइम हो गया, तो अभी आप mock test जरूर लगाएं, क्योंकि mock test आप लगाओगे, हर रोज प्रैक्टिस करो, और mock test लगाने का फायदा भी तभी होगा जब आप mock test के ऊपर अगर आप एक घंटा दे रहे हो तो उसके बाद डेढ़ घंटा इस mock test को सोल्व करने में जरूर देना, तभी जाकर आपके एग्जाम के अंदर आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की होगी और mock test देने का आपका फायदा जब वो डबल हो जाएगा। अभी लास्ट टाइम आपका हो रहा है, इसी अकॉर्डिंग आप क्या है हर रोज आप practice set जरूर लगाएं, साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं और प्लस में एक mock test जरूर लगाएं, जिससे आपको हर एक सब्जेक्ट आपके एक साथ कवर होंगे और जिस सब्जेक्ट के अंदर आपका स्कोर कम होगा उस सब्जेक्ट के अंदर आप स्कोर अपना अच्छे से कर सकते हैं। तो इसके लिए लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में होगा। और अभी वीकेंड ऑफर चल रहा है टेक्स्ट बुक के ऊपर, जिसके अंदर आपको ओ ई टेन आप कोड लगाओगे, O E ten ours education का ओ ई टेन, तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट इसके अंदर मिलेगा। चार सौ निन्यानवे का पास आपका पड़ेगा चार सौ का। और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर एक बार जरूर विजिट करें, वहां पर आपको डेमो टेस्ट भी दिए गए हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने कि अर्जुन पुरस्कार जो कब शुरू किए गए। पहली बात, अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है अर्जुन पुरस्कार खेलों का दूसरा सबसे बड़ा सेकंड, यानी दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार जो भारत के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा खिलाड़ियों को दिया जाता है, वो आपका हो जाएगा खेलों का सेकंड नंबर का अर्जुन पुरस्कार। तो ये अगर आपका सेकंड है तो पहला कौन सा है, तो पहला आप सभी को पता होगा, बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा गया। पहला जो था वो था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका नाम बदलकर अभी क्या कर दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। तो इसको आप ध्यान रखना, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के अंदर, और इससे पहले शुरुआत हो चुकी थी अर्जुन पुरस्कार की, जो थे आपके उन्नीस सौ इकसठ में शुरू हुए थे। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। तो आपसे ये पूछ ले कि उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नब्बे से पहले खेलों में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा था, तब अर्जुन पुरस्कार था। लेकिन जब से आपका उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के अंदर ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न शुरू हुआ, ये आपका पहले नंबर पे बन गया। अर्जुन पुरस्कार के अंदर राशि कितनी दी जाती है, पहले पांच लाख थी, लेकिन दो हजार बीस से इसमें पंद्रह लाख रुपए राशि दी जाने लगी। और वहीं पे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो इसके अंदर पच्चीस लाख रुपए जो वो राशि दी जाती है। तो ये ध्यान रखना है, अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से, और सबसे पहले ये किसको दिया गया आपको पता है, विश्वनाथ आनंद।
विश्वनाथ आनंद को सबसे पहले जो आपका मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, हालाँकि पहले इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, ठीक है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी बनेगा। और वहीं पे आपसे ये पूछ ले, ये तो खेल की बात होगी, सिविलियन अवार्ड की सबसे बड़ा अवार्ड आपको पता है कौन सा, भारत रत्न दिया जाता है। कब से देना शुरू हुआ? उन्नीस सौ चौवन से देना शुरू हुए थे भारत रत्न पुरस्कार, ठीक है? तो ये ध्यान रखना, पहले का जो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। नेक्स्ट, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? तो केंद्र शासित प्रदेश पहले हुआ करते थे आपके कितने, सात, पहले कितने हुआ करते थे, सात हुआ करते थे। लेकिन देखो इसके लिए इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन आपका जरूर बन सकता है। कैसे? पहले आपके जो कितने हुआ करते थे, सात आपके यूटी हुआ करते थे, सात केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन बाद में जब धारा 370 हटाई गई, कब? इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर 2019 को, 31 अक्टूबर 2019 को जो आपकी धारा हटाई गई 370 जम्मू कश्मीर से, उसके बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है ये आपके दो नए यूनियन टेरिटरी बना दिए गए, ठीक है। इसका मतलब अब, अब आपके कितने हो गए टोटल, सात और दो, नौ यूनियन टेरिटरी बन गए। उसके बाद पहली तो ये डेट आपको ध्यान रखनी। इसके बाद जो आपके दो यूनियन टेरिटरी, दो केंद्र शासित प्रदेश थे, एक तो दादर नगर हवेली, एक दमन एंड दीव। कौन कौन से? दादर नगर हवेली और दूसरा आपका कौन सा, दमन एंड दीव, ठीक है। ये जो आपके दो केंद्र शासित प्रदेश थे इनको मर्ज कर दिया गया, और इनको मर्ज कब किया गया? 26 जनवरी 2020 को, 26 जनवरी 2020 को। तो आप देखो ये 2019 की बात है अक्टूबर के अंदर, और उसके बाद जो जनवरी आया उसी दिन 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के दिन दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव को एक कॉमन यूनियन टेरिटरी बना दिया। अभी ये एक ही नाम से आपकी जानी जाती है, जिसको मर्ज कब किया गया? 26 जनवरी 2020 को। मतलब वापिस से कितनी हो चुकी, वापिस हो चुकी केंद्र शासित प्रदेश आठ। तो अभी वर्तमान के अंदर कितनी केंद्र शासित प्रदेश है, कितनी यूनियन टेरिटरी है, वो आठ है। आठ में अगर आपसे पूछ ले सबसे बड़ी जो है वो कौन सी है, तो सबसे बड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो लद्दाख है। और आपको पता होगा Haryana से भी बड़ा एकमात्र जो आपकी केंद्र शासित प्रदेश है वो लद्दाख रहेगा। इसके बाद सबसे छोटा अगर आपसे पूछ ले आठवें नंबर का वो कौन सा, लक्षद्वीप जो है वो सबसे छोटा हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। अभी वर्तमान के अंदर भारत में राज्य कितने हैं कमेंट करके बताना। भारतीय संविधान के निर्माता कौन है? तो भारतीय संविधान के निर्माता आप सभी को पता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से जुड़ा हुआ ध्यान रखना चौदह अप्रैल को, चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर जयंती आपकी मनाई जाती है। और अभी 2022 से 14 अप्रैल के दिन आपकी छुट्टी घोषित की गई थी भारत सरकार के द्वारा 2022 से, ठीक है। 14 अप्रैल के दिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती। और आपसे पूछ ले, ये तो आपके संविधान के निर्माता थे, संविधान बन, ब, संविधान आपका बना था कब? 26 नवंबर 1949 को संविधान बनकर तैयार हुआ था। और इसीलिए 26 नवंबर को आपका कौन सा दिन मनाया जाता है? कॉन्स्टिट्यूशन डे या संविधान दिवस आपका मनाया जाता है 26 नवंबर को, ठीक है। इसके साथ ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, वो क्या थे? पहले कानून मंत्री भी आपके बने थे।
पहले कानून मंत्री या पहले विधि मंत्री आपसे पूछ ले वो कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और इसके साथ ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मरणोपरांत 1990 के अंदर भारत रत्न से इनको सम्मानित भी किया गया था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपके सामने कि किस नदी को नमक की नदी बोलते हैं? तो नमक की नदी यानी लूणी नदी, ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। लूणी नदी जो कि राजस्थान के अजमेर के पास ही आपकी निकलती है। ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी बना। गोदावरी नदी की बात यहाँ पर की गई है, आपको पता है दक्षिण गंगा के नाम से इसको जानते हैं, दक्षिणी गंगा। ठीक है, दक्षिणी गंगा या वृद्ध गंगा के नाम से गोदावरी को जानते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। कृष्णा नदी के ऊपर आपका जो है नागार्जुन बांध किस पर हो जाएगा? कृष्णा नदी पर हो जाएगा। भगवान महावीर स्वामी का जन्म स्थान कहां पर है? तो महावीर स्वामी के बारे में आपको एक चीज ध्यान रखनी है। देखो महावीर स्वामी के बारे में बात करें तो महावीर स्वामी, इनसे जुड़े हुए दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहली बात, जैन धर्म, जैन धर्म की बात की जाए तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर के रूप में आए थे, चौबीसवें तीर्थंकर बनकर आए थे महावीर स्वामी। और इनका अगर पूछ ले बचपन का नाम, अगर पूछ ले इनका बचपन का नाम इनका जो वो क्या हो जाएगा, तो इनके बचपन का नाम था वर्धमान। ठीक है, इनके पिता का नाम जो वो क्या था? पिता का नाम सिद्धार्थ था। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना। जैसे महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम था सिद्धार्थ, लेकिन इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ। इसके बाद इनके पिता का नाम सिद्धार्थ हो गया। इनका जन्म आपसे पूछेगा, जन्म और मृत्यु, तो जन्म और मृत्यु इनकी कब हुई थी? पहली बात 540 बीसी के अंदर इनका जो जन्म होता है कहां पर? कुंडग्राम वैशाली के अंदर इनका जन्म होता है। कुंडग्राम वैशाली के अंदर इनका जन्म होता है कब? 540 बीसी के अंदर। और मृत्यु अगर आपसे पूछ ले तो चार सौ अड़सठ बीसी के अंदर पावापुरी बिहार के अंदर इनकी जो वो मृत्यु होती है। ठीक है, तो ये इसके बारे में ध्यान रखना। अभी देखो क्या पूछा गया, भगवान महावीर स्वामी का जन्म स्थान कहां पर है? तो हमने अभी पढ़ा कुंडग्राम वैशाली के अंदर इनका जन्म होता है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका आपका वो राइट आंसर रहेगा। ठीक है, चौबीसवें तीर्थंकर थे और इनका चिन्ह आपसे पूछ सकता है, इनका सिंबल जो है ना वो क्या था? सिंबल था सिंह, सिंह यानी शेर जो इनका सिंबल था। ये थे चौबीसवें। तेईसवें भी आप ध्यान रख लेना कौन से, पार्श्वनाथ जो है वो तेईसवें तीर्थंकर थे और पहले कौन थे? ऋषभ देव थे। इसके बाद रघुवंश नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो रघुवंश नामक पुस्तक जो ये लिखी गई थी किसके द्वारा? कालिदास के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। कालिदास की इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं कौन कौन सी? देखो एक तो जैसे रघुवंश यहाँ पर पूछ ली, ठीक है, इसके अलावा एग्जाम के अंदर पूछी गई आपकी कुमार संभव, कुमार संभव, ठीक है, एक क्लाउड मैसेंजर यानी कि मेघदूत किसकी है? कालिदास की, ये भी एग्जाम के अंदर। इसके अलावा अभिज्ञान शकुंतलम, अभिज्ञान शकुंतलम ये भी किसकी हो जाएगी? ये भी कालिदास की रचना है। चारों एग्जाम के अंदर कई बार एग्जाम के अंदर पूछी गई, चारों इनको नोट कर सकते हो। रघुवंश, कुमार संभव, मेघदूत और अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास की रचना है, ऑप्शन नंबर बी। तुलसीदास के बारे में पूछेगा रामचरित्र मानस किसकी रचना है? तुलसीदास की। वहीं पे सूरदास की आप सभी को पता है, सूरसागर, सूर सारावली जो रचना है वो सूरदास की है। वाल्मीकि की आपसे पूछेगा तो रामायण जो है वो वाल्मीकि की रचना हो जाएगी। पंचशील पर किन दो देशों ने हस्ताक्षर किए थे? पहली बात पंचशील जब वो कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन के अंदर पांच सिद्धांत जो थे उनके ऊपर हस्ताक्षर किए गए, किसके? भारत और चीन के बीच हुआ था। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और इसके साथ ही जो पंचशील के अंदर आपके पांच सिद्धांत है, जैसे एक दूसरे की अखंडता और प्रभुत्ता का सम्मान करना, एक दूसरे के विरुद्ध आक्रामक कार्रवाई नहीं करना। भारत और चीन के बीच समझौता हुआ था, एक दूसरे के आंतरिक मामलों के अंदर हस्तक्षेप नहीं करेंगे और समानता और परस्पर लाभ की नीति का पालन किया जाएगा और शांतिपूर्वक सह अस्तित्व की नीति में विश्वास रखना। टोटल पांच सिद्धांत थे। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा, ठीक है। भारत और चीन के बीच की बाउंड्री को क्या बोलते हैं? ये भारत और चीन के बीच की जो बाउंड्री लाइन है उसको मैकमोहन लाइन बोला जाता है। भारत और पाकिस्तान की कौन सी हो जाएगी? तो ये आपकी हो जाएगी रेड क्लिफ रेखा। और भारत और नेपाल के बीच में डायरेक्ट आपका यहाँ पर कोई भी कह सकते हैं कोई भी बाउंड्री यहाँ पर नहीं होगी। प्रसिद्ध हजरत बल दरगाह कहाँ स्थित है? तो ये वैसे ही ध्यान रख लेना, इसका राइट आंसर जो बनेगा जम्मू कश्मीर के श्रीनगर के अंदर है, ऑप्शन नंबर बी। किस शहर को अरब सागर की रानी बोलते हैं? तो अरब सागर की रानी जो है वो बोला जाता है कोचीन को, कोचीन या जिसको हम कोची बोलते हैं। ध्यान रखना, एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन पूछा गया। पहली बात देखो, कोचीन की अगर हम बात करें, कोचीन या कोची, तो ये आपका कहां पर पड़ता है? तो ये केरल के अंदर है और केरल में भी एक जिला है जिसका नाम है एर्नाकुलम। तो एर्नाकुलम जिला जो है वहां पर आपका पड़ता है कोचीन। और इसी कोचीन के अंदर, इसी कोचीन को आपका क्या बोला जाता है? अरब सागर की रानी, अरब सागर की रानी इसको बोला जाता है। ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को। और इसके साथ ही कोचीन के बारे में पूछे, दक्षिणी नौसेना जो है, दक्षिणी नौसेना का मुख्यालय आपका कहां पर? इसी कोचीन के अंदर आपका हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखो, हुमायूं का मकबरा कहां पर है? तो हुमायूं का मकबरा आप सभी को पता है दिल्ली के अंदर रहेगा, ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। काफी अच्छी सुंदर इमारत है ये जो हुमायूं का मकबरा है। इसके साथ ही आगरा, देखो यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो कौन कौन से। पहली बात आपका बाबर आया था, आप सभी को पता है। बाबर के बाद कौन सा, बाबर के बाद आपका हुमायूं आया था, बाबर हुमायूं, उसके बाद अकबर आया था, अकबर के बाद आपका कौन सा जहांगीर, फिर शाहजहां, फिर आपका औरंगजेब, और सबसे लास्ट में जो था वो था बहादुर शाह जफर, ठीक है, बहादुर शाह जफर ये था। अब इसके अंदर सबसे पहले बाबर की बात की जाए, 1530 के अंदर बाबर की मृत्यु होती है। उसके बाद बाबर को पहले किसके अंदर, आगरा के अंदर इसको दफनाया जाता है, आगरा के आराम बाग में। लेकिन बाबर की इच्छा मृत्यु के अनुसार, मतलब इसने पहले ही बोला था कि मुझे कहां पर काबुल के अंदर दफनाया जाए, तो बाद में इसको वहां पर दफना दिया गया। उसके बाद हुमायूं की जब बात आती है, हुमायूं की मृत्यु होती है एक जनवरी पंद्रह सौ छप्पन को, इसको दिल्ली के अंदर इसका मकबरा जो बनाया गया। अकबर, अकबर का मकबरा कहां पर, सिकंदराबाद के अंदर बनाया गया, सिकंदराबाद के अंदर अकबर का मकबरा बनाया गया। उसके बाद बारी आती है जहांगीर की, तो जहांगीर का कहां पर है, इसका लाहौर के अंदर है, शाहजहां, क्योंकि आपको पता है शाहजहां ने अपनी कह सकते हैं प्रेम की इमारत बनाई थी ताजमहल, तो वहीं पर ताजमहल यानी आगरा के अंदर ही किसका शाहजहां का मकबरा हो जाएगा। उसके बाद औरंगजेब का औरंगाबाद, औरंगाबाद के अंदर औरंगजेब का। और बहादुर शाह जफर, हम पढ़ते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था बहादुर शाह जफर ने। और उसके बाद बहादुर शाह जफर को कहां पर, बर्मा या म्यांमार की जेल के अंदर, कहां पर, रंगून के अंदर वहां पर ले गए थे और वहीं पर मकबरा हो जाएगा, यानी वहीं, वहीं पर मृत्यु होती है बहादुर शाह जफर, जो कि अंतिम मुगल शासक था। तो ये सारे ध्यान रखना, इसका ऑप्शन नंबर कौन सा बी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। आगरा में अभी हमने पढ़ा किसका है, कमेंट करके बताना। निम्न में से किस भारतीय नागरिक को नोबेल शांति पुरस्कार 2014 से सम्मानित किया गया? तो यहां पर जब बात की जाती है मदर टेरेसा की, सबसे पहली बात मदर टेरेसा को आपका शांति का पुरस्कार दिया गया था और ये कब की बात है, ये बात हो जाएगी 1979 की। 1979 के अंदर शांति का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो मदर टेरेसा को दिया गया था। कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर रहेगा। क्यों? क्योंकि कैलाश सत्यार्थी को 2014 के अंदर आपका नोबेल प्राइज दिया गया था शांति के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी। इसके साथ ही 2014 में और किसको दिया गया था? मलाला यूसुफ जई, मलाला यूसुफ जई को भी दिया गया 2014 के अंदर शांति का, और प्लस में कैलाश सत्यार्थी को, इन दोनों को दिया गया था शांति का 2014 के अंदर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। वहीं पे कैलाश सत्यार्थी आपके प्रसिद्ध है किसके लिए? कैलाश सत्यार्थी आपको पता होगा, एक आंदोलन पढ़ते हैं कौन सा? बचपन बचाओ आंदोलन। बचपन बचाओ आंदोलन जो है इसके लिए फेमस कैलाश सत्यार्थी, और ये आपका कौन सा ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर, तो इसके बारे में आप ध्यान रख सकते हैं। मदर टेरेसा को दिया गया था समाज शांति के लिए, समाज सेवा के लिए इनको दिया गया था। आपको पता है एक समाज सेवी थे। हजरत बल दरगाह ये दोबारा से आ गया श्रीनगर के, श्रीनगर के अंदर है जम्मू कश्मीर में। निम्न में से कौन सा देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार अवार्ड है? सर्वोच्च हमने अभी पढ़ा, जो कि पहले इसका नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और अभी इसका नाम जो हो जाएगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ध्यानचंद, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के अंदर होती है, ठीक है। और सबसे पहले विश्वनाथ आनंद को दिया गया था। इसी के साथ ही मेजर ध्यानचंद की याद में अभी अभी जो गया था उनतीस अगस्त, उनतीस अगस्त को आपका कौन सा राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, किसकी याद में? मेजर ध्यानचंद जो है इनकी याद में उनतीस अगस्त को खेल दिवस आपका मनाया जाता है। अभी आपका गया था चार पांच दिन पहले। उसके बाद अर्जुन अवार्ड की हम बात कर चुके हैं। अर्जुन अवार्ड जो कि दूसरा सबसे बड़ा खेल रत्न अवार्ड, खेल का दूसरा बड़ा अवार्ड हो जाएगा द्रोणाचार्य। कोच को दिया जाता है, प्रशिक्षकों को आपका द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। ये अभी अभी आपको पता होगा एचएस एग्जाम के अंदर जो मैच करने वाले क्वेश्चन में क्वेश्चन पूछा गया था। पद्मश्री चौथा सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड आपका, जैसे हमने पढ़ा अभी थोड़ी देर पहले, सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड जो दिया जाता है वो दिया जाता है भारत रत्न। उसके बाद आपका कौन सा हो जाएगा?
उसके बाद आपका पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और चौथा जो है वो हो जाएगा पद्मश्री, ठीक है। तो इसके बारे में आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट देखो फोर्टीन क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो अगर आपसे ये पूछे कि बाघ से पहले, बाघ से पहले भारत का राष्ट्रीय पशु हुआ करता था शेर, लेकिन अभी वर्तमान के अंदर कौन सा बाघ जो है वो हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। अभी एक एग्जाम के अंदर आपका पूछा गया कि बाघ से पहले कौन सा था, तब था शेर, और शेर कब तक था, पहले शेर था, उसके बाद आपको पता है अप्रैल 1973 के अंदर एक प्रोजेक्ट लाया जाता है जिसका नाम है प्रोजेक्ट टाइगर, और इस प्रोजेक्ट टाइगर इंदिरा गांधी के टाइम पर आया था। इसके बाद में, इसके बाद से यानी 1973 से ही उसके बाद बाघ जो है वो क्या बन गया, भारत का राष्ट्रीय पशु जो है वो बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका आपका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, साइना नेहवाल का संबंध कहां से है? आपको पता है हिसार से, बैडमिंटन के प्लेयर हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखो साइंस के क्वेश्चन आपके आ चुके हैं कि बैटरी में कौन सी ऊर्जा का भंडारण किया जाता है। जो बैटरी जो आपकी होती है उसके अंदर आपका कौन सा होता है, तो उसके अंदर आपको पता है जो बैटरी के अंदर केमिकल एनर्जी जो है उसका भंडारण किया जाता है, केमिकल यानी कि रासायनिक एनर्जी, ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। रासायनिक एनर्जी यानी कि बैटरी आपकी क्या काम करती है, केमिकल एनर्जी जो है केमिकल को किसके अंदर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर आपकी कन्वर्ट कर देती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। स्थिति यानी कि पोटेंशियल एनर्जी, घड़ी की चाबी भरते टाइम जो आपकी एनर्जी होती है वो एग्जाम के अंदर पूछा गया था, वो कौन सी पोटेंशियल एनर्जी होती है। नेक्स्ट, ल्यूकेमिया एक बीमारी है जो प्रमुख रूप से डैश को प्रभावित करती है, तो ठीक है, तो सबसे पहले देखो जब ल्यूकेमिया की बात हुई है, ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया की एल यू ल्यूकेमिया, तो ल्यूकेमिया की जब बात हुई है तो सबसे पहली बात ल्यूकेमिया आपका क्या एक तरह का ब्लड कैंसर होता है, ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर आपका होता है ल्यूकेमिया, मतलब कि एक तरह से ब्लड से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर जो बनेगा हृदय भी नहीं है, हाथ पैर भी नहीं है, रक्त कोशिका इसका आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। अब देखो जब कि इसकी ल्यूकेमिया की बात हुई है तो ब्लड कैंसर की, ब्लड कैंसर इसको बोलते हैं। जब ब्लड की हम बात करते हैं तो ब्लड के अंदर आपकी कौन कौन सी सेल होती है, एक डब्ल्यूबीसी, एक आपकी आरबीसी, एक आपकी कौन सी प्लेटलेट्स होती है, ठीक है, प्लेटलेट्स, ये तीन तरह की सेल ब्लड के अंदर आपकी पाई जाती है। देखो डब्ल्यूबीसी जो है ना उसको हम क्या बोलते हैं, उसको ल्यूकोसाइट बोला जाता है, ठीक है, ल्यूकोसाइट उसको बोलते हैं। आरबीसी को क्या बोलते हैं, एरिथ्रोसाइट बोला जाता है, एरिथ्रोसाइट और प्लेटलेट्स को क्या बोलते हैं, प्रोथ्रोम्बिन इसको बोला जाता है। तो प्लो, सॉरी इसको क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट बोलते हैं इसको, थ्रोम्बोसाइट, ठीक है, साइट। तो इसका मतलब आपने एक चीज देखा होगा, यहां पर ल्यूकेमिया, एल ई यू, ल्यूकेमिया यहां पर आ गया मतलब ब्लड कैंसर है, यहां पर ल्यूकोसाइट मतलब डब्ल्यूबीसी। तो एक चीज ध्यान रखनी है, क्यों आपका इसका नाम ल्यूकेमिया है, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर जितनी भी आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है वो किसकी वजह से होती है, इसी श्वेत रक्त कणिकाओं की वजह से होती है। आरबीसी का काम क्या होता है, ऑक्सीजन और सीओ टू का ट्रांसफर करना, ये आरबीसी का। लेकिन रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी डब्ल्यूबीसी होती है, इसीलिए जब डब्ल्यूबीसी के ऊपर आपका इफेक्ट होगा, उसी की वजह से हमें हमारे शरीर के अंदर बीमारी होती है। तो ब्लड कैंसर आपका डब्ल्यूबीसी ब्लड सेल से जुड़ा हुआ है, इसको ल्यूकेमिया आपका नाम दिया जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। और अभी एग्जाम के अंदर आपको पता होगा आरबीसी का नाम पूछा गया, डब्ल्यूबीसी का भी नाम यहाँ पर पूछा गया था, ठीक है। और सेल की स्टडी को क्या बोलते हैं, साइटोलॉजी बोला जाता है। हमारे इनमें से कौन सा पदार्थ तेजाब यानी कि अम्ल है, तो आपके सामने दिया गया। सबसे पहली बात देखो H two S O four, H two S O four आपका सल्फ्यूरिक अम्ल हो जाएगा, ये एक एसिड है, बिल्कुल नाम से बता सकते हैं। उसके बाद N A C L, N A C L यानी कि आपका सोडियम क्लोराइड एक नमक होता है जो घर में यूज करते हैं हम नमक। के ओ एच यानी के ओ एच यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये आपका अम्ल नहीं होता। N A O H, N A O H यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये भी आपका नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है। अल्फा कण, अल्फा कण जो है वो आपके क्या होते हैं, तो अल्फा कण आपके इनकी प्रवृत्ति क्या होती है, ये पॉजिटिव होते हैं, धनात्मक होते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर। सूर्य के चारों तरफ किस ग्रह के रास्ते को क्या कहते हैं, सूर्य के चारों तरफ जो आपका ग्रह यानी जिसके अंदर आपके अर्थ जो रोटेट करती है, आपके जितने भी प्लेनेट जो वो रोटेट करते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं, ऑर्बिट, यानी कि उनका एक ऑर्बिट होता है, उस ऑर्बिट के तहत वो उसके चारों ओर घूमते हैं, तो इसको क्या बोला जाता है, ऑर्बिट बोला जाता है। सूर्य की जब बात करें तो सूर्य के अंदर आपकी कौन सी प्रक्रिया होती है, तो सूर्य के अंदर आपकी न्यूक्लियर फ्यूजन होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन। तो इसके अंदर आपकी न्यूक्लियर जो आपकी फ्यूजन होती है यानी कि नाभिकीय संलयन जो है इसके अंदर आपकी प्रक्रिया होती है सूर्य के अंदर। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड जो है वो कौन सी है, तो बिल्कुल ध्यान रखना राइट आंसर इसका बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लीवर, यानी कि यकृत जो है लीवर, इसको बोला जाता है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि। तो इसके बारे में देखो आपसे क्वेश्चन पूछता है, देखो एक तो लीवर की जब बात करते हैं तो लीवर की बात करते हैं तो सबसे पहली बात सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड आपसे पूछेगा जो कि यहाँ पर पूछ रखा है, सबसे बड़ी ग्रंथि जो कि लीवर है। इसके साथ ही हमारे शरीर के अंदर अगर पूछा जाए कि सबसे ज्यादा रिप्रोडक्शन की पावर किसके पास है, यानी कि अगर कोई आपका सेल जो है वो डिफेक्ट हो जाती है उसके बाद उसको रिकवर करने की पावर सबसे ज्यादा जो है वो किसके पास होती है, रिकवरिंग पावर सबसे ज्यादा वो लीवर के पास होती है, ठीक है। अगर लीवर को काट भी दिया जाए तो ये अपने खुद को रिकवर जल्दी कर लेता है। और सबसे कम रिकवरी पावर किसकी होती है, न्यूरॉन सेल की, मतलब हमारे दिमाग की जो सर की जो दिमाग की जो न्यूरॉन सेल जो होती है उसमें रिप्रोडक्शन की पावर यानी कि ये खुद को रिकवर करने की पावर सबसे कम होती है, ना के बराबर ही होती है, ठीक है। तो इसके बारे में ध्यान रखना। दूसरी बात, लीवर की जब बात हुई है तो लीवर के बारे में यह ध्यान रखना, इसका वजन लगभग डेढ़ से दो किलोग्राम वजन होता है। और जब किसी व्यक्ति को जहर देकर मारा जाता है, मान लो किसी व्यक्ति की डेथ होगी, उसके बाद उसको चेक करना है कि इस व्यक्ति की डेथ जो है वो जहर की वजह से हुई है या नेचुरली हुई है, तो जहर को देखने के लिए यानी किसी व्यक्ति को चेक करने के लिए कि उसकी मृत्यु पॉइजन देकर हुई है तो उसके लिए लीवर को चेक किया जाता है, ठीक है। तो ये भी इसके बारे में ध्यान रखना पोस्टमार्टम करते टाइम। तो इसका आपका सबसे बड़ी ग्लैंड आपकी यकृत, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद आपका कौन सा ये तो होगी सबसे बड़ी सबसे बड़ी मिक्स्ड ग्लैंड आपसे पूछ ले तो वो कौन सी हो जाएगी? वो पेनक्रियाज हो जाएगी, यानी कि अग्नाशय जो है वो हो जाएगी, अग्नाशय। ठीक है, ये हो जाएगी लार्जेस्ट मिक्स्ड ग्लैंड। दोनों में ध्यान रखना, ये तो सिर्फ सबसे बड़ी ग्रंथि, ये हो जाएगी सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि जो वो आपकी कौन सी अग्नाशय है, पेनक्रियाज हो जाएगी। ठीक है, पीयूष ग्रंथि को आपका क्या मास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हैं। बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है? जब बिजली गिरती है आसमान से तो उस समय कौन सी नाइट्रिक ऑक्साइड जो है वो आपकी निकलती है। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर। सबसे हल्का तत्व, सबसे हल्का तत्व आपको पता है, सबसे हल्का हाइड्रोजन हो जाएगा, दूसरे नंबर का हीलियम होता है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। एटॉमिक नंबर इसका एक होता है, तो ये इसके बारे में ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट, एक किलो कैलोरी में कितनी कैलोरी होती है? तो एक कैलो, सबसे पहली बात कैलोरी किसकी आपकी होती है? तो एनर्जी की यूनिट होती है, एनर्जी की यूनिट होती है आपकी कैलोरी। और एक किलो कैलोरी के अंदर आपके कितने, तो 10 की पावर तीन यानी कि 1000 कैलोरी इसके अंदर होती है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। निम्न में से कौन सा रोग दूषित जल से होता है? तो दूषित जल की वजह से आपका जो होता है वो होता है टाइफाइड। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर। दूषित भोजन, दूषित जल की वजह से वो आपका टाइफाइड होता है। ठीक है, तो इसके बारे में ध्यान रखना। दूसरा, टाइफाइड का एक और नाम होता है मियादी बुखार, तो ये भी ध्यान रख सकते हैं। एक बार एग्जाम के अंदर पूछा गया तब मियादी बुखार इसके अंदर दिया गया था, तो ये मियादी बुखार भी आप इसको ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, और इसके लिए टाइफाइड के लिए आपका एक बैक्टीरिया जो होता है उसको क्या बोलते हैं, कौन सा बैक्टीरिया? पहली बात टाइफाइड किससे रोग होता है? बैक्टीरिया से होता है। ठीक है, और इससे जुड़ा बैक्टीरिया कौन सा है? Salmonella typhi, salmonella, salmonella typhi. ठीक है, ये बैक्टीरिया जो वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? टाइफाइड के लिए, मियादी बुखार के लिए, जो कि दूषित जल से आपका होता है। एक मछली श्वसन के लिए किसका उपयोग करती है? बिल्कुल आप सभी को पता है गलफड़ों का यूज करती है। स्किन से कौन सा आपका जो स्किन से श्वसन कौन करता है? हमने पिछले क्लास में बात किया था, कमेंट करके बता देना। कौन सी गैस जहरीली होती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है, कार्बन मोनोऑक्साइड को सीओ से डिनोट करते हैं, तो ये आपकी सबसे जहरीली गैस होती है। इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन के अंदर दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। इसके बाद लाल रिबन हरे बल्ब के ऊपर कैसी दिखती है? जब लाल रिबन जो उसको हरे बल्ब के ऊपर लगाया जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग वो किस रंग की, तो काले रंग की दिखाई देगी। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर है। मेंढक के हृदय के अंदर कितने कक्ष होते हैं? कक्ष मतलब कि हार्ट के अंदर कितने चैम्बर होते हैं। ठीक है, तो मेंढक बताओ है क्या? सबसे पहले देखो आपको याद हो जाएगा अभी। अगर हम देखें मैमल्स के अंदर, मैमल्स का मतलब कि आप ह्यूमन की बात कर लो, ह्यूमन के अंदर जो है वो आपके कितने चैम्बर होते हैं? तो ह्यूमन के अंदर आपके हार्ट के चार चैम्बर होते हैं। हमने पढ़ा होगा हार्ट की जब बात आई थी, हार्ट के अंदर आपके चार चैम्बर होते हैं। अगर इस तरह से हम बनाए एक रफली सा, तो दो आपके ऊपर दो नीचे आपके चैम्बर होते हैं। और इसके बाद ह्यूमन की बात हुई, उसके बाद एम्फीबियन, एम्फीबियन का मतलब आपके क्या उभयचर। उभयचर को क्या बोलते हैं? यानी कि जो आपके पानी और जमीन दोनों पर रह सकते हैं, उनके अंदर आपके कितने तो तीन चैम्बर होते हैं उनके अंदर। तीन चैम्बर होते हैं, इसका मतलब उनके दो तो ओरिकल होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है इनके अंदर तीन। उसके बाद बारी आती है फिश की, तो फिश मतलब कि जो पानी के अंदर रहते हैं उनके अंदर आपके कितने होते हैं, उनके अंदर दो चैम्बर होते हैं। ठीक है, समझ आ गया। सबसे पहली बात, पानी के अंदर रह रहे हैं उनके अंदर दो हार्ट के चैम्बर होते हैं। उसके बाद पानी और जमीन दोनों पर रहते हैं उनके अंदर तीन, और उसके अंदर जो जमीन पर रहते हैं उनके अंदर हार्ट के चार चैम्बर जो है वो बने होते हैं। तो बताओ यहाँ पर कितने आ जाएंगे इसके। मेंढक क्या है? मेंढक आपका एक एम्फीबियन है, एक उभयचर है आपका। इसका मतलब इसके अंदर आपके कितने तीन चैम्बर जो है वो होते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, निम्न में से विस्फोटक कौन सा है? तो विस्फोटक कौन सा हो जाएगा इसके अंदर? टीएनटी, टीएनबी, ये दोनों के दोनों आपके एक विस्फोटक हो जाएंगे। वहीं पर एक पूछा जाता है डायनामाइट का। डायनामाइट भी एक तरह का आपका क्या एक एक्सप्लोजिव है, एक विस्फोटक है, जिसकी खोज कब होती है? अठारह सौ छियासठ के अंदर। किसके द्वारा की गई? अल्फ्रेड नोबल के द्वारा इसकी खोज जो है इसको बनाया गया डायनामाइट को। किसके द्वारा? अल्फ्रेड नोबल अठारह सौ छियासठ के अंदर डायनामाइट को जो है वो बनाया गया। तो ये भी आप इसको ध्यान रख सकते हैं। टोटल हो गए थर्टी क्वेश्चन, और इसी के साथ इस क्लास के अंदर इतने क्वेश्चन करेंगे। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन सारे आपने नोट किए होंगे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको देखने में ये लगेगा कई बार कि इजी क्वेश्चन है, लेकिन इनसे जुड़े हुए जो क्वेश्चन बन रहे हैं ना वो हम अच्छे से कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो इसके साथ इस वीडियो में हम इतने क्वेश्चन करेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके साथ ही देखो डिस्क्रिप्शन के अंदर दूसरे चैनल का लिंक दिया गया, वहां पर आपको जैसे इसके अंदर थर्टी क्वेश्चन करें उसके अंदर हम टोटल हंड्रेड क्वेश्चन की एक सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर टोटल हंड्रेड क्वेश्चन कवर करेंगे। मतलब एक कंप्लीट सीईटी का प्रैक्टिस सेट करेंगे जिसके अंदर आपके सारे सब्जेक्ट कवर होंगे, Haryana GK, India GK, world GK, Hindi, English, reasoning, computer science. ठीक है, तो उसके अंदर पर जल्दी शुरू करेंगे कल या परसों से ही, तो उसको आप जरूर ज्वाइन करके उसकी बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जब भी क्लास आएगी तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और बस इस वीडियो में इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।